नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। What were the limitations of Newlands law of octaves? अब इस क्वेश्चन में आपसे ये पूछा जा रहा है कि Newlands law of Octaves के क्या लिमिटेशंस थे, क्या वो रीजंस थे जिसकी वजह से हम इसे फॉलो नहीं करते और इसको रिजेक्ट करना पड़ा था। सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके फोर पॉइंट्स हैं, चारों के चारों पॉइंट्स आपको बहुत अच्छे से क्लियर होने चाहिए। चलो फर्स्ट पॉइंट के ऊपर आते हैं। Newlands law of octaves was applicable only up to calcium, as after calcium every eighth element did not possess properties similar to that of the first. ये जो न्यूलैंड का लॉ ऑफ Octaves है ना, वो सिर्फ कैल्शियम तक ही एप्लीकेबल था। कैल्शियम का एटॉमिक मास होता है 40, तो सिर्फ एटॉमिक मास 40 मतलब कैल्शियम तक ही ये वाला लॉ एप्लीकेबल था। कैल्शियम के बाद किसी एलिमेंट को अगर आप वन मान के काउंटिंग करना स्टार्ट करो तो एट्थ पोजीशन पे जो एलिमेंट है ना, उसकी प्रॉपर्टीज फर्स्ट पोजीशन वाले एलिमेंट की प्रॉपर्टीज के साथ मैच नहीं करती थी। देखो टेबल दिखाता हूं मैं आपको। न्यूलैंड के टाइम पे 56 एलिमेंट्स पता थे, उन सारे के सारे 56 एलिमेंट्स को न्यूलैंड ने इस तरह से अरेंज कर दिया। अब ये रहा कैल्शियम, कैल्शियम तक ही जो Newlands law of Octaves है वो एप्लीकेबल है, कैल्शियम तक एप्लीकेबल है, कैल्शियम के बाद ये एप्लीकेबल नहीं है। कैल्शियम से पहले अगर आप किसी भी एलिमेंट को वन मान के काउंट करना स्टार्ट करो तो एट्थ पोजीशन पे जो एलिमेंट है ना, उसकी प्रॉपर्टीज फर्स्ट पोजीशन वाले एलिमेंट की प्रॉपर्टीज के साथ मैच करती हैं। जैसे कि कैल्शियम से पहले यहाँ पे ये ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन को वन मान के अगर आप काउंटिंग करना स्टार्ट करो तो एट्थ पोजीशन पे सल्फर आ जाएगा। तो ऑक्सीजन और सल्फर इनकी जो केमिकल प्रॉपर्टीज हैं वो मैच करती हैं। लेकिन कैल्शियम के बाद ये वाला जो लॉ है वो फेल हो जाता है। कैल्शियम के बाद देखो अगर आप क्रोमियम को वन मान लो, फिर काउंटिंग करना स्टार्ट करें one two three four five six seven eight, chromium को वन मान के अगर आप काउंटिंग करना स्टार्ट करो तो एट्थ पोजीशन पे इट्रियम आता है, और क्रोमियम और इट्रियम इन दोनों की प्रॉपर्टीज आपस में मैच नहीं करती। इन दोनों की प्रॉपर्टीज तो बहुत ही ज्यादा एक दूसरे से डिफरेंट होती हैं। तो जो लॉ ऑफ Octaves है ना, वो सिर्फ कैल्शियम तक एप्लीकेबल है, कैल्शियम के बाद ये एप्लीकेबल नहीं है। और लॉ उसको बोल सकते हैं जो सबके ऊपर एप्लीकेबल हो, जो सिर्फ एक स्मॉल परसेंटेज के ऊपर एप्लीकेबल हो उसे लॉ नहीं बोल सकते। क्लियर हो गया? एग्जाम्पल में यही आप लिखना, if we start with chromium as the first element, then the eighth element from it will be yttrium. These two elements have entirely different properties. अगर क्रोमियम को वन मान के काउंट करना स्टार्ट करें, ये देखो कैल्शियम के बाद क्रोमियम से अगर काउंटिंग शुरू करें, इसको आप वन ले लो तो काउंट करने के बाद एट्थ पोजीशन पे इट्रियम आता है, और क्रोमियम और इट्रियम इन दोनों की जो केमिकल प्रॉपर्टीज है वो मैच तो बिल्कुल ही नहीं करती, बल्कि इंटायरली डिफरेंट है। दोनों की जो केमिकल प्रॉपर्टीज हैं बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। क्लियर हो गया? नेक्स्ट पॉइंट पे आए।
सेकंड पॉइंट है, it was assumed by Newlands that only 56 elements existed in nature and now no new elements would be discovered in the future. Newland ने यह बोल दिया कि 56 एलिमेंट्स ही नेचर के अंदर एग्जिस्ट करते हैं और आज के बाद हमें और नए एलिमेंट्स नहीं मिलेंगे। जबकि न्यूलैंड को ऐसा बोलना नहीं चाहिए था। ये देखो, न्यूलैंड से पहले आए थे डॉबिनियर। डॉबिनियर 1817 में आए थे। उस टाइम पे सिर्फ 30 एलिमेंट्स हमें पता थे। फिर डॉबिनियर के बाद न्यूलैंड आए थे 1866 के अंदर, जब उन्होंने अपना लॉ ऑफ Octaves दिया था। तो 30 से इंक्रीज होके 56 एलिमेंट्स हो गए थे ना। डॉबिनियर के टाइम पे 30 एलिमेंट्स पता थे, न्यूलैंड के टाइम पे 30 से इंक्रीज होके 56 हो गए थे। अब जब 30 से इंक्रीज होके 56 हो गए हैं, नए नए एलिमेंट्स डिस्कवर होते जा रहे हैं, तो न्यूलैंड ये कैसे बोल सकते हैं कि सिर्फ 56 एलिमेंट्स ही है नेचर के अंदर और आगे जाके हमें नए एलिमेंट्स नहीं मिलेंगे? तो ये गलत बात थी। न्यूलैंड ने बोल दिया था कि नेचर के अंदर सिर्फ 56 एलिमेंट्स ही हैं and no new elements would be discovered in the future. आगे फ्यूचर में कभी भी नए एलिमेंट्स और डिस्कवर नहीं होंगे। फिर फ्यूचर के बारे में न्यूलैंड कैसे बता सकते थे, जबकि आज के टाइम पे तो बहुत सारे एलिमेंट्स हैं जो हमें पता चल गए हैं और न्यूलैंड के रहते रहते ही बहुत सारे और नए एलिमेंट्स मिल गए थे। But later on several new elements were discovered whose properties did not fit into the law of octaves. Newland के रहते रहते ही ये 56 के आगे जब और नए नए एलिमेंट्स डिस्कवर होने स्टार्ट हुए ना, वो जो और एलिमेंट्स हैं वो भी न्यूलैंड का जो टेबल है उसके अंदर फिट नहीं हो पा रहे थे और वो लॉ ऑफ Octaves को ओबे नहीं करते थे। क्लियर हो गया? थर्ड पॉइंट पे आते हैं। In order to fit elements into his table, Newlands adjusted two elements in the same slot and also placed some unlike elements in the same column. अपने टेबल के अंदर एलिमेंट्स को एडजस्ट करने के लिए, एकोमोडेट करने के लिए न्यूलैंड ने एक ही स्लॉट के ऊपर दो एलिमेंट्स को रख दिया। एक पोजीशन पे सिर्फ एक ही एलिमेंट को रखा जा सकता है। न्यूलैंड ने अपने टेबल के अंदर एक पोजीशन पे दो एलिमेंट्स को रख दिया और कुछ एलिमेंट्स जिनकी प्रॉपर्टीज बिल्कुल भी मैच नहीं करते थे ना, उन एलिमेंट्स को भी सेम कॉलम के अंदर रख दिया। देखो टेबल के अंदर ना, टेबल के अंदर एक कॉलम के अंदर जो एलिमेंट्स आ रहे हैं ना, उनकी जो प्रॉपर्टीज है ना एक दूसरे के साथ मैच करती होती थी। लेकिन न्यूलैंड ने यहाँ पे देखो कोबाल्ट और निकल एक पोजीशन पे दो एलिमेंट्स को रख दिया है। ऐसा कैसे रख दिया? बाकी पूरे के पूरे टेबल में एक पोजीशन पे जब एक ही एलिमेंट है तो यहाँ पे आपने एक पोजीशन पे एक से ज़्यादा एलिमेंट्स को कैसे रख दिया? और जैसे आयरन है ना, आयरन की ये निकल एंड कोबाल्ट के साथ प्रॉपर्टीज मैच करती हैं, तो आयरन को आयरन को निकल एंड कोबाल्ट के साथ होना चाहिए, लेकिन ये इतने दूर है। और निकल एंड कोबाल्ट को जहां पे रखा हुआ है, ये देखो हाइड्रोजन, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, ये फ्लोरीन, क्लोरीन और ब्रोमीन, इनकी जो प्रॉपर्टीज हैं वो निकल एंड कोबाल्ट की प्रॉपर्टीज के साथ तो बिल्कुल मैच नहीं करती हैं। तो फिर निकल एंड कोबाल्ट को ये फ्लोरीन, क्लोरीन और ब्रोमीन के साथ यहाँ पे क्यों रखा हुआ है?
बात आई समझ में? न्यूलैंड ने अपने इस टेबल के अंदर एक तो एक पोजीशन पर ही दो एलिमेंट्स को रख दिया और इन एलिमेंट्स को ऐसी जगह पर रख दिया जहां पर इनकी जो प्रॉपर्टीज हैं वो बिल्कुल भी मैच नहीं करती होती हैं। तो ये प्रॉब्लम थी। आप एग्जाम्पल के अंदर ऐसे लिखोगे, cobalt and nickel are placed in the same slot. Cobalt और निकल को एक ही स्लॉट पे रख दिया, जबकि एक जगह पे सिर्फ एक ही आ सकता है, तो एक पोजीशन पे दो एलिमेंट्स को कैसे रख दिया? And these are placed in the same column as that of fluorine, chlorine and bromine, which have very different properties. और निकल एंड कोबाल्ट को ऐसे कॉलम में रखा हुआ है जहां पे फ्लोरीन, क्लोरीन और ब्रोमीन है, और इनकी जो प्रॉपर्टीज हैं वो निकल एंड कोबाल्ट से तो बहुत ही ज्यादा डिफरेंट है। ये देखो, दोनों पॉइंट आपको आगे समझ में। एक तो एक पोजीशन पे दो एलिमेंट्स को रख दिया है, निकल एंड कोबाल्ट को, इनकी प्रॉपर्टीज ये फ्लोरीन, क्लोरीन और ब्रोमीन जिनके साथ इनको रखा हुआ है इनके साथ बिल्कुल भी मैच नहीं करती हैं। एक पोजीशन पे एक ही होना चाहिए, लेकिन एक पोजीशन पे दो को रख दिया, और जिस कॉलम में रखा है उस कॉलम के बाकी मेंबर्स के साथ इनका बिल्कुल कोई तालमेल है ही नहीं, इनकी प्रॉपर्टीज उस कॉलम के बाकी मेंबर्स के साथ बिल्कुल भी मैच नहीं करती हैं। क्लियर? एक सेकंड पीछे चलना है। On the other hand, iron, which resembles cobalt and nickel in properties, has been placed far away from these elements. और ये जो कोबाल्ट और निकल है ना, इनकी जो प्रॉपर्टीज हैं वो आयरन की प्रॉपर्टीज के साथ मैच करती हैं, लेकिन आयरन को निकल एंड कोबाल्ट से बहुत ही ज़्यादा दूर एक अलग ग्रुप के अंदर ही रखा हुआ है। ये देखो, ये आयरन भाई साहब यहाँ पे है। आयरन की प्रॉपर्टीज निकल एंड कोबाल्ट के साथ मैच करती है, जिनकी प्रॉपर्टीज मैच करती है ना वो एक ही ग्रुप के अंदर होने चाहिए, लेकिन इनको कहीं और रखा हुआ है, इसको कहीं और रखा हुआ है, यहाँ पर भी एक पोजीशन पे दो एलिमेंट्स को रखा हुआ है, यहाँ पर भी एक पोजीशन के ऊपर दो एलिमेंट्स को रखा हुआ है, और जिस कॉलम में रखा हुआ है उनके साथ इनका कोई लेना देना ही नहीं है। क्लियर हो गया? फोर्थ पॉइंट पे आते हैं। Noble gases were not known when Newlands gave his law of octaves. When noble gases were discovered around the year 1900, the properties of eighth element were no longer similar to the first one. Now it was the first and the ninth element which had similar properties. Newland ने जब अपना लॉ ऑफ Octaves दिया था ना, उस समय नोबल गैसेस के बारे में नहीं पता था, लेकिन थोड़े टाइम के बाद जब नोबल गैसेस के बारे में पता चल गया तब तो जो उनका टेबल है ना वो पूरी तरह से डिस्ट्रॉय ही हो गया। ये देखो, ये वाला जो टेबल है इसके अंदर पहले तो कैल्शियम तक लॉ ऑफ Octaves ओबे हो जाता था, कैल्शियम के बाद नहीं होता था ना, पहले कैल्शियम तक तो ओबे हो रहा था, लेकिन नोबल गैसेस के डिस्कवर होने के बाद ये कैल्शियम तक भी जो लॉ ऑफ Octaves है वो ओबे होना बंद हो गया।
Law of Octaves का मतलब ये था ना कि फर्स्ट एलिमेंट की जो प्रॉपर्टीज हैं वो एट्थ पोजीशन वाले की प्रॉपर्टीज के साथ मैच करेंगे। नोबल गैसेस के डिस्कवर होने के बाद ये एट की जगह पे सीधा नाइन ही हो गया। अब फर्स्ट एलिमेंट की प्रॉपर्टीज एट्थ एलिमेंट की प्रॉपर्टीज के साथ नहीं, बल्कि फर्स्ट एलिमेंट की प्रॉपर्टीज नाइन्थ एलिमेंट की प्रॉपर्टीज के साथ मैच करने लग गई थी। तो पूरे के पूरे टेबल के अंदर ही जो लॉ ऑफ Octaves है वो कहीं पर भी ओबे नहीं हो रहा था। नोबल गैसेस के डिस्कवर होने से पहले कैल्शियम तक तो लॉ ओबे हो जाता था, लेकिन जब नोबल गैसेस डिस्कवर हो गई तो उसके बाद कैल्शियम से पहले पहले भी लॉ ओबे होना बंद हो गया। अब फर्स्ट एलिमेंट की प्रॉपर्टीज एट्थ एलिमेंट के साथ नहीं, बल्कि फर्स्ट एलिमेंट की प्रॉपर्टीज नाइन्थ एलिमेंट के साथ मैच होने लग गई थी, क्योंकि बीच में यहाँ पे और एक और कॉलम बनाना पड़ेगा ना, उसमें नोबल गैसेस को रखना पड़ेगा। क्लियर हुआ? तो इनका जो लॉ ऑफ Octaves है वो पूरी तरह से ही डिस्ट्रॉय हो गया था। अब फर्स्ट एलिमेंट की प्रॉपर्टीज एट्थ के साथ नहीं बल्कि नाइन्थ एलिमेंट की प्रॉपर्टीज के साथ मैच करते थे। Because of above limitations this system of classification was rejected. ये वाले जो चार पॉइंट्स है ना, इन चारों पॉइंट्स की वजह से न्यूलैंड लॉ ऑफ Octaves इस सिस्टम को रिजेक्ट कर दिया था। हम इस सिस्टम के हिसाब से नहीं चलते होते हैं, हमने कोई और सिस्टम बनाया हुआ है। चारों पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए? ये देखो, जो फर्स्ट पॉइंट था वो ये था कि न्यूलैंड लॉ ऑफ Octaves कहां तक एप्लीकेबल है? सिर्फ कैल्शियम तक एप्लीकेबल है। कैल्शियम, कैल्शियम तक ही एप्लीकेबल है। कैल्शियम से पहले किसी एलिमेंट को वन वन के काउंट करना स्टार्ट करो तो एट्थ नंबर पे जो होगा उसकी प्रॉपर्टीज फर्स्ट वाले के साथ मैच करती है, लेकिन कैल्शियम के आगे ये मैच नहीं करती है। कैल्शियम के बाद क्रोमियम को वन मान के काउंट करना स्टार्ट करें तो एट्थ पोजीशन पे इट्रियम होता है, और क्रोमियम और इट्रियम की प्रॉपर्टीज आपस में मैच नहीं करती, बल्कि इन दोनों की जो प्रॉपर्टीज हैं वो तो बहुत ही ज्यादा डिफरेंट है। फर्स्ट पॉइंट के बाद सेकंड पॉइंट ये था, न्यूलैंड ने बोल दिया था कि 56 एलिमेंट्स ही है नेचर के अंदर, आगे जाके हमें और एलिमेंट्स नहीं मिलेंगे। भाई फ्यूचर में और एलिमेंट्स मिलेंगे या नहीं मिलेंगे इसके बारे में न्यूलैंड कैसे प्रेडिक्ट कर सकते हैं, जबकि न्यूलैंड से पहले डॉबिनर आए थे। डॉबिनर के टाइम पे 30 एलिमेंट्स पता थे। जब न्यूलैंड ने अपना लॉ ऑफ Octaves दिया तब 30 से इंक्रीज होके वो 56 हो गए थे। तो जब उन्हें पता है कि 30 से इंक्रीज होके 56 हो गए हैं तो वो ये कैसे बोल सकते हैं कि आगे जाके और नए एलिमेंट्स नहीं मिलेंगे। और न्यूलैंड के रहते रहते ही और नए नए एलिमेंट्स हमें मिलने स्टार्ट हो गए थे और वो न्यूलैंड के लॉ ऑफ Octaves के अंदर फिट नहीं हो पा रहे थे। सेकंड पॉइंट ये था। फिर थर्ड पॉइंट, ये जो थर्ड पॉइंट है ना, ये सुपर इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये कोबाल्ट और निकल वाला। निकल एंड कोबाल्ट इन दोनों को एक ही पोजीशन पे रख दिया। ये देखो, एक पोजीशन पे एक ही एलिमेंट हो सकता है, लेकिन यहाँ पे निकल एंड कोबाल्ट दोनों को एक ही पोजीशन पे रख दिया है। और निकल एंड कोबाल्ट को जिस ग्रुप के अंदर रखा हुआ है उस ग्रुप के बाकी एलिमेंट्स के साथ निकल एंड कोबाल्ट की प्रॉपर्टीज बिल्कुल मैच नहीं करती हैं। जब ऐसे रोज और कॉलम्स के फॉर्म में एलिमेंट्स को रखा जाता है ना, तो हमेशा एक ग्रुप के अंदर के जो एलिमेंट्स होते हैं उनकी प्रॉपर्टीज एक दूसरे के साथ मैच करती होती हैं। निकल एंड कोबाल्ट में दो प्रॉब्लम्स हैं। पहली प्रॉब्लम तो यह है कि एक पोजीशन पे दो एलिमेंट को रख दिया। दूसरी प्रॉब्लम है कि इन दोनों को जिस ग्रुप में रख दिया है उस ग्रुप के बाकी मेंबर्स के साथ इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज बिल्कुल मैच नहीं करती हैं। और नेक्स्ट पॉइंट ये है, निकल एंड कोबाल्ट की जो प्रॉपर्टीज हैं वो आयरन के साथ मैच करती हैं, तो आयरन को निकल एंड कोबाल्ट के आसपास कहीं पे होना चाहिए, लेकिन ये एकदम लेफ्ट में है और आयरन को इधर दूसरी एक्सट्रीम में रखा हुआ है। मतलब जिनकी प्रॉपर्टीज आपस में एक दूसरे के साथ मैच करती है उन्हें एक दूसरे के आसपास होना चाहिए, वो एक दूसरे से बहुत दूर दूर प्लेस किए गए हैं। और लास्ट पॉइंट ये था noble gases. Noble gases discover हुई तो, तो इनका पूरा का पूरा टेबल एक डिस्ट्रॉय हो गया। नोबल गैसेस से पहले, नोबल गैसेस के डिस्कवर होने से पहले कैल्शियम तक तो ये वाला लॉ एप्लीकेबल था ना, अब तो वहां तक भी एप्लीकेबल नहीं रहा। फर्स्ट एलिमेंट की प्रॉपर्टीज एट्थ एलिमेंट के साथ मैच करना बंद कर गई थी, बल्कि फर्स्ट एलिमेंट की प्रॉपर्टीज अब नाइन्थ एलिमेंट के साथ मैच करती थी, क्योंकि अब हमने टेबल के अंदर नोबल गैसेस को भी फिट कर दिया था। क्लियर हुआ? तो इन चारों लिमिटेशंस की वजह से ये Newlands law of Octaves, इस सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन को हमने पूरे तरीके से रिजेक्ट कर दिया और इसको यूज नहीं करते हैं।